Hello friends, welcome back to my channel. आज हम आपके सामने हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट लेके आए हैं। तो आइए हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट की HP GK शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हमीरपुर का कुल क्षेत्रफल यानी कि टोटल एरिया कितना है? तो फ्रेंड्स, हमीरपुर का जो टोटल एरिया है वो है वन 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 एट यानी कि वन थाउजेंड वन हंड्रेड एटीन वर्ग किलोमीटर। याद रखना है ये आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, हमीरपुर का जनसंख्या घनत्व यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी। तो फ्रेंड्स, हमीरपुर की पॉपुलेशन डेंसिटी है फोर हंड्रेड सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमीरपुर का लिंग अनुपात सेक्स रेशियो कितना है? तो वो है one thousand ninety six. Next question है फ्रेंड्स हमारा, हमीरपुर से विधानसभा सीटें। तो फ्रेंड्स, हमीरपुर से हमारी जो कुल विधानसभा सीटें हैं वो हैं पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हिमाचल का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो फ्रेंड्स, हिमाचल का सबसे छोटा जिला भी हमीरपुर ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल में किस जिले का घनत्व यानी कि डेंसिटी सबसे ज़्यादा है? तो हिमाचल का जो जिला है सबसे ज़्यादा डेंसिटी किस जिले की है? वो है हमीरपुर जिले की। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हिमाचल का वह जिला जिसका लिंग अनुपात सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा है। तो किस जिले का जो लिंग अनुपात है सबसे ज़्यादा है वो है हमीरपुर जिले का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं फ्रेंड्स। हिमाचल में बनने वाला अंतिम जिला कौन सा था? तो हिमाचल में जो अंतिम जिला बना था फ्रेंड्स वो था हमीरपुर। तो अगर हम बात कर रहे हैं अंतिम जिले की तो हमें पहला जिला भी पता होना चाहिए। तो पहला जिला जो हिमाचल में बना था वो था चंबा जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं फ्रेंड्स। हिमाचल में सबसे ज़्यादा साक्षरता दर यानी कि लिटरेसी रेट किस ज़िले का है? तो फ्रेंड्स, अगर हम लिटरेसी रेट की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा साक्षरता दर है हमारा हमीरपुर ज़िले का, और वो कितना है? वो है eighty nine point two percent. Next question की ओर मूव करते हैं। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये, एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन है, हमीरपुर ज़िले का भेड़ प्रजनन केंद्र कहाँ है यानी कि शिप ब्रीडिंग फार्म। तो हिमाचल जो हमीरपुर का शिप ब्रीडिंग फार्म है वो है ताल में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमीरपुर का आकाशवाणी केंद्र कहाँ है? तो हमीरपुर का जो आकाशवाणी केंद्र है वो है पक्का बरोह में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हिमाचल में H P S S S B यानी कि H P triple S B का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये है हमीरपुर में, और हमीरपुर में कहाँ है? ये भी पक्का बरोह में है।
तो फ्रेंड्स, वैसे तो आप सबको पता ही होगा कि H P triple S B की फुल फॉर्म क्या होती है, लेकिन फिर भी मैंने इंक्लूड कर दिया है, मे भी हो सकता है कुछ लोगों को ना पता हो। तो H P triple S B की फुल फॉर्म है Himachal Pradesh subordinate service selection board, और इसे हिंदी में कहते हैं हिमाचल प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं friends. H P triple S B की स्थापना कब हुई? तो friends, H P triple S B की स्थापना हुई है हमारे 1998 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। H P triple S B के पहले डायरेक्टर कौन थे? तो H P triple S B के पहले डायरेक्टर थे के सी मल्होत्रा। और जब आपको पहला पता है तो आपको प्रेजेंट भी पता होना चाहिए कि H P triple S B के जो प्रेजेंट डायरेक्टर है वो हैं अभी ब्रिगेडियर सतीश कुमार शर्मा। तो H P triple S B के प्रेजेंट डायरेक्टर हैं brigadier Satish Kumar Sharma. Next question है फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश की टेक्निकल यूनिवर्सिटी कहाँ है? तो फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश की टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर में है। और ये जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी है ये कब बनी थी? ये बनी थी 2011 में। तो फ्रेंड्स, आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि हिमाचल प्रदेश की जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर में है वो कब बनी थी? तो आपको याद रखना है कि ये 2011 में बनी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमीरपुर का हर्बल गार्डन कहाँ है? तो हमीरपुर का जो हर्बल गार्डन है वो है नेरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हिमाचल का प्रसिद्ध बाबा बालकनाथ मंदिर कहाँ है? तो फ्रेंड्स, हिमाचल में प्रसिद्ध बाबा बालकनाथ का मंदिर है, आप गए होंगे वहाँ पर, तो ये है देवट सिद्ध में। और देवट सिद्ध कहाँ है? हमीरपुर में है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि देवट सिद्ध किस डिवीज़न में पड़ता है? तो ये पड़ता है बड़सर डिवीज़न में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। प्रसिद्ध क्रांतिकारी यशपाल का जन्म कहाँ हुआ था? तो फ्रेंड्स, जो हमारे प्रसिद्ध क्रांतिकारी यशपाल शर्मा जी हैं, उनका जो जन्म है वो हमीरपुर के भूमपल में हुआ था। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कई बार। फ्रेंड्स, जो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट है ये काफ़ी छोटा डिस्ट्रिक्ट है और इसमें जो भी क्वेश्चंस मैंने इंक्लूड किए हैं वो सभी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको हर एक क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है और इसे याद भी रखना है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, सिंहावलोकन पुस्तक कौन लिखता है? तो फ्रेंड्स, सिंहावलोकन जो पुस्तक है वो लिखते हैं यशपाल, जो हमारे प्रसिद्ध क्रांतिकारी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। यशपाल साहित्य केंद्र कहाँ है? तो फ्रेंड्स, जो यश यशपाल साहित्य केंद्र है वो है हमीरपुर के नदौन में। और फ्रेंड्स, ये कब बना था? ये बना था 2000 में, 2000 में ये ओपन हुआ था। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं।
यशपाल शर्मा कितने टाइम जेल में रहे थे? तो फ्रेंड्स जो यशपाल शर्मा जी हैं वो चौदह साल उन्होंने जेल में काटे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विप्लव पत्रिका किसने शुरू की थी? जो फ्रेंड्स विप्लव पत्रिका है वो की थी यशपाल शर्मा जी ने शुरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमीरपुर की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर की सबसे ऊंची चोटी का नाम है अहवा देवी। और फ्रेंड्स अगर आप हमीरपुर गए होंगे कभी तो आपको पता होगा कि जो अहवा देवी है वहाँ पर एक बहुत ही फेमस मंदिर भी है, काफ़ी सुंदर मंदिर है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमीरपुर की सबसे लंबी धार कौन सी है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर की जो सबसे लंबी धार है वो है सोलह सिंघी धार। और फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया था कि अहवा देवी मंदिर कहाँ है? तो फ्रेंड्स अहवा देवी मंदिर हमीरपुर में है, ये क्वेश्चन आप इंक्लूड कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमीरपुर और कांगड़ा के बीच कौन सी नदी बॉर्डर बनाती है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर और कांगड़ा के बीच जो नदी सीमा बनाती है वो है व्यास नदी। फ्रेंड्स मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही समझाने की कोशिश करती हूँ, तो होपफुली आपको समझ आता होगा। अगर आपके कोई सजेशंस या कोई व्यूज़ हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं फ्रेंड्स। हमीरपुर के उत्तर में कौन सा जिला है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर के उत्तर में है कांगड़ा जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमीरपुर के पूर्व में कौन सा जिला है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर के पूर्व में है मंडी। आप डायग्राम में भी देख सकते हैं, डायग्राम की हेल्प से हमें क्या होता है कि जल्दी याद हो जाता है और एग्ज़ाम में अगर हम भूल भी जाएं डायरेक्शंस तो हमें डायग्राम याद आ जाता है कि हाँ हमीरपुर के जो नॉर्थ में है वो कांगड़ा था, साउथ में बिलासपुर है या मंडी या ऊना, आप डायग्राम में देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमीरपुर के पश्चिम में कौन सा जिला है? तो पश्चिम में है ऊना जिला। नेक्स्ट है हमीरपुर के दक्षिण में, तो दक्षिण में है बिलासपुर। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमीरपुर शहर की स्थापना कौन करता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा चुका है ये एग्जाम में। तो हमीरपुर शहर की स्थापना करते हैं हमीरचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सुजानपुर। सुजानपुर जो है वो हमीरपुर में ही है, तो सुजानपुर शहर की स्थापना कौन करते हैं? तो ये करते हैं अभयचंद। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो नेक्स्ट है, ये भी इम्पोर्टेंट है, सुजानपुर टिहरा में होली की शुरुआत कौन करते हैं? तो होली की शुरुआत की थी संसार चंद ने। इन दो क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन है कि शहर की स्थापना की थी अभयचंद ने और सुजानपुर टिहरा में जो होली है उसकी जो शुरुआत करते हैं वो करते हैं संसार चंद जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हिमाचल प्रदेश का एकमात्र सैनिक स्कूल कहाँ है? तो जो हिमाचल प्रदेश का एकमात्र सैनिक स्कूल है वो है सुजानपुर टेहरा में। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमीरपुर का नादौन शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर का नादौन जो शहर है वो बसा है व्यास नदी के किनारे। नेक्स्ट फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, गुरु गोविंद सिंह और बिलासपुर के राजा भीमचंद ने मुगलों को कहाँ हराया था? तो फ्रेंड्स उन्होंने नदौन में हराया था मुगलों को। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आएगा कौन और जाएगा कौन, ये शब्द किसने कहे थे? तो फ्रेंड्स ये जो शब्द हैं वो कहे थे महाराजा संसार चंद ने। और ये किस संदर्भ में कहे थे, किस रिलेशन में कहे थे? ये कहे थे नदौन से रिलेटेड। मीन्स जब मुग़ल वहाँ पर आ गए थे तो उन्होंने ये कहा था कि नदौन में आ तो सकते हैं लोग आसानी से, लेकिन इतनी आसानी से वो जा नहीं सकते हैं। तो उन्होंने कहा था आएगा कौन और जाएगा कौन। तो ये संसार चंद ने कहा था, आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट है, महाराजा संसार चंद ने ईश्वरीय सेन, ईश्वरीय सेन फ्रेंड्स मंडी के राजा थे। तो संसार चंद ने क्या किया था, जो ईश्वरीय सेन मंडी के राजा थे उनको बंदी बना लिया था। तो ये कौन सी जेल में बंदी बनाया था? तो ये बात करते हैं फ्रेंड्स, आप करेक्ट कर लीजिएगा, बंदी तो ये रख, ये हुआ था नदौन जेल में। और नदौन जेल में उन्होंने कितने टाइम तक बंद रखा था? ये रखा था फ्रेंड्स उन्होंने बारह साल तक बंद। तो आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि महाराजा संसार चंद ने ईश्वरीय सेन को किस जेल में बंद रखा था? तो उन्होंने रखा था नदौन जेल में बारह साल तक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। फ्रेंड्स ईश्वरीय सेन को नदौन जेल से कौन छुड़वाते हैं या किसने छुड़वाया? तो उन्हें अमर सिंह थापा, उन्होंने छुड़वाया था नदौन जेल से। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, गोरखों ने महाराजा संसार चंद को कहाँ हराया? तो फ्रेंड्स जो गोरखे हैं उन्होंने महाराजा संसार चंद को महल मोरिया में हराया था। और कब हराया था? 1806 में हराया था। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हमीरपुर सिखों के अंडर कब आया था? तो फ्रेंड्स जो हमीरपुर है वो सिखों के अंडर आया था 1806 से 1846 तक, ये जो है सिखों के अंडर रहा था हमीरपुर। तो फ्रेंड्स ये है कि पहले जो थे वो ईश्वरीय, जब संसार चंद थे तो संसार चंद ने बंदी बना लिया था ईश्वरीय सेन को, ठीक है। तो ईश्वरीय सेन ने क्या है, मदद मांगी थी अपने को छुड़वाने के लिए अमर सिंह थापा से, जो एक गोरखा थे, गोरखों के सेनापति थे। तो जब उन्होंने मदद मांगी और ईश्वरीय सेन को छुड़वा दिया तो उन्होंने क्या है, हमीरपुर पर कब्जा कर लिया था। तो वो गोरखों के अंडर आ गई थी, ठीक है, 1806 में। और उसके बाद गोरखों को हरा दिया सिखों ने, सिखों ने हरा दिया 1806 के बाद, और 1846 तक जो है ये सिखों के अंडर रही। और फ्रेंड्स 1846 के बाद क्या है, इसमें अंग्रेज़ों ने कब्जा कर लिया था। तो ये एक स्टोरी की तरह है कि सबसे पहले जो है संसार चंद वहाँ पर थे, संसार चंद के बाद गोरखों ने आक्रमण किया, गोरखों के बाद सिखों ने और उसके बाद अंग्रेज़ों ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। उसके बाद है हिमाचल प्रदेश के सबसे पहले विक्टोरिया क्रॉस विजेता। तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश के ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विक्टोरिया क्रॉस सबसे पहले विजेता कौन थे, ये थे जमादार लाला राम। और ये कहाँ से थे, ये थे हमीरपुर से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। प्रेम कुमार धूमल कहाँ से हैं? तो फ्रेंड्स आपको पता होगा हिमाचल प्रदेश के एक्स सीएम जो रह चुके हैं प्रेम कुमार धूमल, ये हैं हमीरपुर के समीरपुर जगह है वहाँ से हैं। और ये कब बने थे सीएम, 1998 में ये सीएम बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं फ्रेंड्स। हमीरपुर में सबसे पहले बगीचा किसने लगाया था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमीरपुर में सबसे पहले बगीचा लगाते हैं महाराजा संसार चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमीरपुर का कौन सा राजा औरंगजेब का समकालीन था? तो फ्रेंड्स ये थे हमीरचंद। फ्रेंड्स समकालीन होता है जिस टाइम हमीरपुर में जब राजा हमीरचंद शासन कर रहे थे तो उस समय औरंगजेब भी शासन कर रहे थे। तो वो एक ही समय में अलग-अलग जगह पर जब दो रा, राजा शासन कर रहे होते हैं उसे कहते हैं हम समकालीन। तो ये है हमीरपुर का कौन सा राजा औरंगजेब का समकालीन था, ये थे हमीरचंद। तो नेक्स्ट है NIT means national institute of technology कहाँ पर है? तो ये है हिमाचल का हमीरपुर में। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। जखधार या चबूतरा धार कहाँ है? तो ये है हमीरपुर में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कई बार पूछा जाता है, कई बार आपको ये भी पूछा जाता है कि झखधार कहाँ है, तो ये जखधार है हमीरपुर में। या ये पूछा जा सकता है कि चबूतरा धार कहाँ है, तो ये भी आपको याद रखना है कि ये दोनों जो धारें हैं वो हमीरपुर में ही हैं। और मैंने आपको एक क्वेश्चन और करवा दिया है, तीसरी जो धार है सोलह सिंगी धार, जो हमीरपुर की सबसे लंबी धार है, वो भी हमीरपुर में ही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नर्मदेश्वर मंदिर फेमस मंदिर है फ्रेंड्स, ये कहाँ है? ये भी हमीरपुर में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उत्तर भारत का एकमात्र शनि मंदिर कहाँ है? तो फ्रेंड्स उत्तर भारत का एकमात्र शनि मंदिर कहाँ है? लुम्बनू हमीरपुर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विलियम मूरक्राफ्ट या ट्रेविक, ये दोनों विदेशी यात्री थे, तो इन्होंने हमीरपुर की यात्रा कब की थी? फ्रेंड्स ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको कहा कि हमीरपुर बहुत ही छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है और इसके जो सभी क्वेश्चंस हैं मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं। ऑलमोस्ट ये प्रीवियस जो क्वेश्चन पेपर हुआ है, कोई भी पेपर हुआ है, उसमें ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, तो हर एक क्वेश्चन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो हम बात कर रहे थे कि विलियम मूरक्राफ्ट और ट्रेविक ने हमीरपुर की यात्रा कब की, तो उन्होंने की 1820 में हमीरपुर की यात्रा। ये विदेशी यात्री थे फ्रेंड्स, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नादौन का युद्ध कब हुआ? तो फ्रेंड्स ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि नादौन का युद्ध कब हुआ था, काफ़ी बार पूछा गया है। तो ये हुआ था 1686 और 1687 के बीच में हुआ था। और ये किसके बीच हुआ था? ये हुआ था भीमचंद और गुरु गोविंद सिंह के बीच हुआ था। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि नदौन के युद्ध को और क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है कि नदौन के जो युद्ध है उसका और क्या नाम है, उसे उसे कहते हैं भंगाणी का युद्ध। आपको ये भी पूछा जा सकता है कि भंगाणी का युद्ध कब हुआ था, तो आपको याद रखना है कि नदौन का युद्ध और भंगाणी का युद्ध कोई भी पूछा जाए तो वो एक ही बात है। और ये हुआ था 1686 से 1687 के बीच में और भीमचंद और गुरु गोविंद सिंह जी के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमीरपुर अंग्रेज़ों के अंडर कब आती है? तो ये मैं ऑलरेडी आपसे डिस्कस कर चुकी हूँ कि जो अंग्रेज़ों के अंडर आती है वो आती है 1846 में, और इससे पहले हमीरपुर पर किसका कब्जा था? वो था सिखों का कब्जा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमीरपुर का नवोदय स्कूल कहाँ है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर का नवोदय स्कूल है भोरंज के डूंगरी में। नेक्स्ट है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गसोता मेला। फ्रेंड्स गसोता मेला कहाँ लगता है? तो गसोता मेला लगता है हमीरपुर में। तो फ्रेंड्स मेले कई बार पूछे जाते हैं, तो ये भी मैं आपको एक वीडियो में अलग से करवा दूंगी। हर एक डिस्ट्रिक्ट के जो फेमस मेले हैं, जो इम्पोर्टेंट हैं, तो वो मैं आपको करवाऊंगी। इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और ये हमार हमारी जो वीडियो है इसका आखिरी क्वेश्चन भी है और इसी के साथ हमारे हमारी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये क्वेश्चन है, हमीरपुर रियासत से कौन सा वंश जुड़ा है? तो फ्रेंड्स हमीरपुर रियासत से कटोच वंश जो है हमारा जुड़ा हुआ है। तो फ्रेंड्स हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट हमारी ख़त्म होती है। हमीरपुर बहुत ही छोटी सी डिस्ट्रिक्ट थी। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी जो है कुछ नॉलेज गेन कर सके। तो thank you friends, thank you for watching my video and all the best for your future exams. So thank you friends.